Hello guys sir welcome back and भाई आ चुका हूं मैं फिर से एक और न्यू वीडियो लेकर। एंड गाइस आज की इस वाली वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं एट ऐसे minecraft के टिप्स एंड ट्रिक्स जो कि आपको यूज करने स्टार्ट कर देना चाहिए। एंड ये टिप्स एंड ट्रिक्स आपके लिए इतने ज्यादा यूजफुल होने वाले हैं ना कि इनको यूज करने के बाद आपके लिए minecraft में कुछ चीजें बहुत ज्यादा आसान होने वाली है और आपके दोस्त आपको प्रो कह के बुलाएंगे। खैर अब इससे पहले यार हम वीडियो में आगे बढ़े, आपने यार अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा तो यार क्या कर रहे हो, जल्दी से उस लाइक वाले बटन को दबा दो। और अगर आप चैनल पे न्यू हो एंड अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो यार क्या कर रहे हो, नीचे सब्सक्राइब का बटन है वो दबाने के लिए उसको दबाओ और बेल के आइकन कॉल पे कर देना, क्योंकि गाइस मैं इसी तरह की यार तगड़ी वीडियोस लाता रहता हूं। एंड साथ ही साथ आप शेयर भी कर सकते हो इस वाली वीडियो को अपने minecraft वाले दोस्तों के साथ, मतलब उन्हें भी पता चलना चाहिए यार इन टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में। और बाकी अगर आपको मेरे को कोई भी टिप्स एंड ट्रिक्स या फिर कोई भी मिथ या minecraft से रिलेटेड कुछ भी बताना हो तो नीचे कमेंट सेक्शन आपका है, दबा के कमेंट करो, मतलब कमेंट से भर दो कमेंट सेक्शन को, मैं एक एक कमेंट पढ़ रहा हूं। तो चलते हैं यार आज की इस वाली खतरनाक वीडियो की तरफ। ट्रिक नंबर एट, गाइस जब भी आप एंड वर्ल्ड में आते हो एंडर ड्रैगन को मारने, तो यहाँ पर एक चीज यार काफी ज्यादा ट्रिगर करती है और काफी ज्यादा परेशान करती है। इस चीज की वजह से मरे भी होंगे, मैं खुद यार पर्सनली कई बार मरा हूं। अब इस बेकार चीज का नाम है एंडरमैन। मतलब ये इतने ज्यादा बेकार है ना कि अगर हम इनकी आंख में देख लें तो भाई ये ट्रिगर हो जाते हैं, और कभी कदार जब हम इनकी आंख में देखते भी नहीं है तो ये ऑटोमेटिक आते हैं और भाई हमारी आंख में देख लेते हैं। मतलब कोई जबरदस्ती है क्या भाई? खैर अब इनसे बचने के लिए आप एक काम कर सकते हो, आप अपने हेलमेट की जगह कार्ड पंपकिन को पहन सकते हो। इससे क्या होगा कि ये ट्रिगर नहीं होते हैं, बेशक आप इनकी आंख में भी देख लो। ये ट्रिक यार काफी ज्यादा लोगों को पता होगी, लेकिन यार जब आप कार्व्ड पंपकिन पहनते हो तो आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो काफी ज्यादा बेकार सा हो जाता है एंड आपको कुछ भी साफ साफ नहीं दिखाई देता। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली आपको F5 दबा के अपना पॉइंट ऑफ व्यू चेंज कर लेना है एंड इसके बाद आप इजीली एंड क्रिस्टल तोड़ सकते हो अगर आपका एम थोड़ा अच्छा है तो, मतलब मेरे से तो अच्छा ही होगा यार। तो ये ट्रिक काफी ज्यादा यूजफुल होगी आपको एंड वर्ल्ड में एंड क्रिस्टल तोड़ के एंडर ड्रैगन को मारने में। ट्रिक नंबर सेवन, गाइस आप एक ऐसी सिचुएशन में हो जहां पे यार आपके पास फर्नेस है, आपके पास खाने के लिए रो मटन है, लेकिन उसको कुक करने के लिए आपके पास कुछ भी नहीं है और आसपास बहुत सारे पेड़ हैं। और ऐसे में अगर मैं आपसे पूछूं आपको खाने को कुक करना है तो आप कैसे करोगे, तो आपका सिंपल जवाब होगा कि भाई आसपास जो पेड़ है वहां से ओक लॉग लेंगे और ओक लॉग को डाल देंगे, उससे क्या होगा हमारा खाना कुक हो जाएगा। आपका आंसर सही है, लेकिन यहाँ पर आप एक काम और कर सकते हो, इससे क्या होगा कि आपका काफी ज्यादा टाइम बचेगा और आपके दोस्त आपको प्रो भी कहेंगे। तो गाइस अगर आप एक लॉग को डालते हो फर्नेस में तो वो सिर्फ करता है एक कुक्ड मटन, मतलब एक लॉग से सिर्फ एक कुक्ड मटन। और वहीं अगर आप उस लॉग का प्लैंक बना के डालोगे तो वो चार प्लैंक हो जाएंगे और चार प्लैंक मिलके भाई ज्यादा खाने को कुक करेंगे। अब एग्जांपल के लिए मैंने दो फर्नेस में बराबर रो मटन ले लिया है, एक में मैं डालने वाला हूं चार प्लैंक्स और एक में डालने वाला हूं लॉग, एंड देखते हैं कि भाई किससे हमको ज्यादा कुक्ड मटेरियल मिलता है।
और थोड़े टाइम बाद जब मैंने यार फर्नेस को ओपन किया तो रिजल्ट शॉक करने वाला था, जिसमें हमने लोग डाला था उससे हमको सिर्फ एक कुक्ड मटन मिला, लेकिन जिस फर्नेस में हमने प्लैंक्स डाले थे उसमें यार मेरे को छह कुक्ड मटन मिले, एक लोग से सीधा छह कुक्ड मटन। तो फैसला आपका है, आपको क्या करना है। ट्रिक नंबर सिक्स, गाइस मैं आपको बोलूं कि भाई आपको स्टेयर्स बनानी है, आपके पास कोबल स्टोन है, क्राफ्टिंग टेबल है, तो आप कैसे बनाओगे? तो आपका सिंपल जवाब होगा भाई क्राफ्टिंग टेबल में कोबल स्टोन्स को डाल के सिंपली हम स्टेयर्स बना लेंगे। लेकिन गाइस इस मेथड में आपके काफी ज्यादा कोबल स्टोन्स वेस्ट हो रहे हैं, मतलब कि छह कोबल स्टोन से आपको मिलेंगे सिर्फ चार स्टेयर्स। तो आगे से जब भी आपको स्लैब, स्टेयर्स या फिर वॉल बनानी हो तो आप यूज करना स्टोन कटर का। इसकी मदद से आप एक स्टोन या एक कोबल स्टोन की मदद से एक स्टेयर बना सकते हो, मतलब कि छह कोबल स्टोन की मदद से आप बना सकते हो पूरे छह स्टेयर, छह स्लैब, है ना भाई कमाल की चीज। ट्रिक नंबर फाइव, गाइस कई बार होता है कि यार हम रात में टाइम से अपने घर नहीं पहुंच पाते और इसी बीच हमें सामना करना पड़ता है कई सारे मॉब्स का जो कि यार देखते हमारे पीछे पड़ जाते हैं। अब आगे से जब भी आप ऐसी सिचुएशन में फंसो तो आपको सिंपली क्या करना है कि आपको बना लेना है एक कंपोस्टर और एक ट्रैपडोर, ये आपका टेम्परेरी होम बन जाएगा। जी हाँ, एक छोटा सा घर। अब आपको कंपोस्टर के अंदर जाना है और ट्रैपडोर को बंद कर देना है और इसकी मदद से आपके पास होगा एक छोटा अपना घर जिसके अंदर आप लेट के पूरी रात बिता सकते हो और जब आपके पास से मॉब्स चले जाएं तो आप उसके अंदर से निकलो और आराम से सेफली घर पहुंच जाओ। ट्रिक नंबर फोर, गाइस आपको डेजर्ट टेम्पल के बारे में तो पता ही होगा, मतलब यहाँ पे यार कितनी ज्यादा अच्छी अच्छी लूट मिलती है, लेकिन इसके बीच में एक खतरे की चीज रहती है जो कि होती है टीएनटी प्रेशर प्लेट। अगर उसके ऊपर आपने गलती से भी पैर रख दिया तो इसके नीचे जितने भी टीएनटी है वो भाई फट जाएंगे एंड आपकी जर्नी वहीं पर खत्म हो जाएगी। अब आगे से जब भी आप प्रेशर प्लेट के ऊपर पैर रख दो तो आपको क्या करना है कि जल्दी से उसको पिकैक्स से तोड़ना है, स्टोन को हटाना है एंड टीएनटी के ऊपर पानी डाल देना है। ऐसे होने से सिर्फ एक टीएनटी फटेगा, आपको बिल्कुल भी डैमेज नहीं होगा और बाकी के बचे टीएनटी भी आप यूज कर सकते हो। ट्रिक नंबर थ्री, अब ये ट्रिक भी डेजर्ट टेम्पल की है। जब भी आपको कोई जल्दबाजी हो या फिर आप minecraft में स्पीड रन कर रहे हो या फिर आपको ये सारी चेस्ट फटाफट लूटनी हो तो आपको सिंपली क्या करना है कि प्रेशर प्लेट को हटाना है, स्टोन को हटाना है और सारे टीएनटीज को फटाक से कलेक्ट कर लेना है। एंड then इसके बाद आपको एक टीएनटी किसी भी कोने में लगाना है, उसके पास प्रेशर प्लेट को लगाना है एंड टीएनटी को ऑन करने के बाद आपको इस होल में आके सिंपली क्राउच कर लेना है। एंड बूम गाइस, कुछ ही सेकंड्स के अंदर चेस्ट में जितना भी मटेरियल पड़ा होगा वो आपके पास आ जाएगा और इस ट्रिक की मदद से आप 10 सेकंड के अंदर सारी चेस्ट का सामान लूट सकते हो। एंड इसके बाद जो चीज आपको चाहिए उसे रखो और जो चीज नहीं चाहिए उसको फेंक दो। ट्रिक नंबर टू, अब नेदर में तो आप सभी आते ही होंगे। नेदर एक खतरों की जगह है और यहाँ पर गोल्ड आपको यार बहुत ज्यादा आसानी से मिल जाएगा। अब मैं पर्सनली जब भी हंड्रेड डेज चैलेंज करता हूं तो मैं नेदर इसलिए आता हूं बिकॉज यहाँ पर आकर मेरे को गोल्ड का बीकन बनाना होता है। लेकिन कई बार मैं एक गलती कर देता हूं। मैं क्या करता हूं कि भाई यहाँ पर आकर इन ओर्स को नॉर्मल पिकैक्स से तोड़ता हूं एंड उसके बदले में मेरे को सिर्फ कुछ ही गोल्ड नगेट्स मिलते हैं। लेकिन आगे से जब भी आप नेदर आओ गोल्ड के लिए तो आपको क्या करना है कि अपनी एक पिकैक्स लेनी है जिसपे सिल्क टच लगाओ और इन ओर्स को सिल्क टच की मदद से तोड़ना है। अब सिल्क टच की मदद से तोड़ने में आपको और मिलेगी एंड इसके बाद आपको इसको लावा से स्मेल्ट करना है। अब लावा तो नेदर में भर के रहता है तो फ्यूल भी आपके पास अनलिमिटेड रहेगा, जितने चाहे उतने और स्मेल्ट करो।
और कमाल की बात, जहां पर आपको एक और से कुछ नगेट्स मिल लेते, वहीं स्मेल्ट करने पर आपको एक और से मिलेगा एक गोल्ड इंगट। भाई साहब इस ट्रिक से तो यार आपके पास गोल्ड ही गोल्ड होने वाला है और आप काफी ज्यादा इजीली तरीके से अपना गोल्ड बीकन भी कंप्लीट कर सकते हो। Trick number one, guys Minecraft के एमरल्ड्स के बारे में तो आपको पता ही होगा, वन ऑफ द यूनिक चीज है minecraft की। अब एमरल्ड्स लेने के काफी ज्यादा तरीके हैं minecraft में, लेकिन वहीं अगर मैं आपको बोल दूं कि आपको एमरल्ड्स को डबल करना है, मतलब कि एक स्टैक एमरल्ड से दो स्टैक एमरल्ड्स बनाने हैं, तो आप कैसे करोगे? तो आप बोलोगे भाई ये चीज तो पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन एक्चुअल में ये चीज पॉसिबल है और इस चीज की मदद से आप इजिली अपना बीकन तक बना सकते हो एमरल्ड का। तो इस ट्रिक को करने के लिए आपके पास होना चाहिए एक लाइब्रेरियन और एक कार्टोग्राफर। अब लाइब्रेरियन की जो ट्रेड होनी चाहिए वो होनी चाहिए एक एमरल्ड के बदले में ग्लास। अब सिंपली आपको लाइब्रेरियन से क्या करना है कि ग्लास ट्रेड करने हैं, उन ग्लास से ग्लास पेन बनाना है एंड इसके बाद आपको कार्टोग्राफर के पास आके उन ग्लास पेन को ट्रेड कर देना है और बदले में आपको थोड़े और एमरल्ड मिल जाएंगे। अब आप बोलोगे कि भाई इस ट्रिक से होगा क्या, तो चलो मैं आपको समझा देता हूं। अब मान लो आप एक स्टैक एमरल्ड से लाइब्रेरियन से ट्रेड करते हो ग्लास की, तो आपको मिलेंगे 256 ग्लास, और अगर आप उन 256 ग्लास से ग्लास पेन बनाते हो तो आपके पास होंगे total 674 glass pane plus 4 extra glass. And इसके बाद अगर आप इन ग्लास पेन को जाकर कार्टोग्राफर से ट्रेड करते हो तो आपके पास हो जाएंगे 67 एमरल्ड। अब स्टार्टिंग में आपने 64 एमरल्ड से ट्रेड करी थी एंड लास्ट में आपके पास 3 एक्स्ट्रा एमरल्ड होंगे। मतलब कि अगर आप ये वाली ट्रिक बार बार रिपीट करते हो तो आपके पास बहुत ज्यादा एमरल्ड्स होने वाले हैं। और आपको भी पता होगा कि भाई एक स्टैक एमरल्ड ट्रेड करने में कितना टाइम लगेगा, मुश्किल से आपको 10 से 15 सेकंड लगेगी एंड 10 से 15 सेकंड के अंदर आपके पास 3 एक्स्ट्रा एमरल्ड आ जाएंगे। एंड इसके बाद अगर आप ऐसे 10-15 विलेजर को जॉब दे दोगे तो आपके पास एमरल्ड्स ही एमरल्ड्स होंगे। भाई ये एक minecraft का लूप होल है एंड इस ट्रिक की मदद से आप इजीली minecraft के अंदर एमरल्ड का बीकन और एमरल्ड से लेने वाली सारी चीजें आपके पास इजीली होंगी और आप एमरल्ड पति बन जाओगे। तो गाइस ये थे यार minecraft की 8 सीक्रेट टिप्स एंड ट्रिक्स जिनको यूज करके आप प्रो बन सकते हो। तो गाइस कैसे लगी यार आपको आज की ये वाली वीडियो? वीडियो अच्छी लगी हो तो यार एक लाइक करके अपना सपोर्ट दिखाना, और अगर आप चैनल पे न्यू हो तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसको दबा के जाना और बेल के आइकन कॉल पे कर देना, जिससे कि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। एंड साथ ही साथ शेयर कर देना इस वाली वीडियो को अपने minecraft वाले दोस्तों के साथ एंड Instagram पे भी फॉलो कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। सो मैं मिलता हूं आप सभी को ऐसी एक और न्यू minecraft की तगड़ी वीडियो के साथ, तब तक के लिए see in the next video, peace.